तो नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं रजनी स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल विद्या ज्ञानार्जन में। तो जैसा कि दोस्तों आप सबको पता है कि हम यहाँ पे रीट के social science level second के लिए पढ़ रहे हैं और उसमें हमने यूनिट फोर्थ और फाइफ्थ कंप्लीट कर ली है। आज हमारी यूनिट सिक्स चल रही है और सिक्स का भी लगभग लास्ट चैप्टर आज हमारे यहाँ पे है। तो इसमें हमने पृथ्वी के प्रमुख घटक नाम से सिक्स्थ यूनिट दी हुई है दोस्तों। उसमें हमने स्थलमंडल, जलमंडल, वायुमंडल, चट्टानें ये सब पढ़ ली है। आज हम जैवमंडल पढ़ रहे हैं और जैवमंडल का भी एक पार्ट तो हमने पढ़ लिया है, दूसरा पार्ट कुछ पर्यावरण से रिलेटेड बातें आज हम यहाँ पे पढ़ेंगे और इसके बाद हम पढ़ेंगे पृथ्वी की आंतरिक और बाह्य शक्तियाँ। ठीक है दोस्तों, तो बिना देरी किए शुरू करते हैं हमारा जैवमंडल। जैवमंडल में दोस्तों हमने ये पढ़ लिया था जैवमंडल होता क्या है, पोषण स्तर क्या होते हैं, खाद्य श्रृंखला क्या होती है। आज हम शुरू करेंगे ओजोन क्षरण क्या होता है, क्योंकि ओजोन क्षरण से रिलेटेड क्वेश्चन दोस्तों हर एग्जाम में एक ना एक या तो ये पूछेंगे कि ओजोन परत को प्रभावित करने वाले तत्व कौन से हैं, या फिर ये पूछते हैं कि ओजोन क्षरण की सबसे पहले खोज किसने की थी, या फिर सबसे ज़रूरी ये पूछते हैं कि ओजोन परत को बचाने के लिए जो भी समझौते किए गए उनमें प्रथम समझौता कौन सा था, या फिर क्या प्रयास किए गए, या फिर कौन सा प्रयास कब किया गया। तो उसी तरह से इन्हीं से रिलेटेड बातें हम यहाँ पे आज शुरू करते हैं। तो सबसे आ, तो सबसे पहले है ओजोन क्षरण। ओजोन क्षरण क्या होता है? देखो सबसे पहले आप ये देखो कि ओजोन गैस हम सबने पढ़ा है कि ओजोन गैस कहाँ पाई जाती है, समताप मंडल में पाई जाती है। जब मैंने आपको पृथ्वी की परतें पढ़ाई थी स्थल मंडल में, वायुमंडल में, जब हमने पढ़ा था कि पृथ्वी की परतों में जो समताप मंडल परत पाई जाती है उसमें 15 से 35 मीटर की ऊंचाई पर, या फिर हम यूँ कह सकते हैं कि 20 से 60 मीटर तक जो समताप मंडल होती है, 80 मीटर तक जो समताप मंडल होती है, उसमें मुख्यतः 15 से 35 मीटर की ऊंचाई पर जो गैस पाई जाती है वह ओजोन गैस कहलाती है। तो शुरू करते हैं। ओजोन गैस पृथ्वी के तीन अणुओं से मिलकर बनी होती है। ओजोन गैस पृथ्वी के तीन अणुओं से मिलकर बनी होती है दोस्तों, सॉरी ऑक्सीजन के तीन अणुओं से मिलकर बनी होती है। और ये अणु कौन से होते हैं? ये अणु होते हैं, देखो ऑक्सीजन तो बनती है O2 से, है ना, और O2 प्लस O मिल जाएगा तो क्या हो जाएगा, O3 हो जाएगी। और O3 गैस कौन सी होती है? O3 गैस होती है ओजोन गैस, है ना। मतलब O2 तो हो गया ऑक्सीजन, और O2 में एक और ऑक्सीजन का कण अगर मिल जाता है तो ये O3 बन जाती है, और यही है O3 गैस ओजोन गैस होती है, है ना। यह एक अस्थिर गैस है। तो अस्थिर गैस हमने पहले भी पढ़ा था कि अस्थिर गैसें कौन सी होती हैं जिनके अनुपात में परिवर्तन होता रहता है, मतलब उनका अनुपात जैसे नाइट्रोजन ऑक्सीजन है, इनका अनुपात निश्चित है कि ये इतना ही रहता है। लेकिन ये जो ओजोन गैस है ये कार्बन डाइऑक्साइड की तरह है, कभी कम हो जाती है कभी ज़्यादा हो जाती है, इसलिए अस्थिर गैस है। इस गैस की सर्वाधिक सांद्रता कहाँ पाई जाती है? पंद्रह से पैंतीस किलोमीटर के मध्य दोस्तों, पंद्रह से पैंतीस किलोमीटर की ऊंचाई के बीच में कौन से मंडल में पाई जाती है? समताप मंडल में पाई जाती है। ओजोन गैस का काम क्या है? ओजोन गैस सूर्य से आने वाले हानि हानिकारक पैराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर पृथ्वी हेतु रक्षा कवच का कार्य करती है।
क्या करती है कि सूर्य से जो भी पैराबैंगनी किरणें आती हैं, ओ थ्री गैस क्या करती है, उनको अवशोषित कर लेती है ना, और पृथ्वी पर पहुंचने से इन्हें रोक लेती है। इस जो ये पैराबैंगनी किरणें होती हैं दोस्तों, इनसे ना स्किन कैंसर का खतरा और बहुत सारी बीमारियां होने का खतरा बहुत ज़्यादा होता है। तो ये फिर इसके, इससे पृथ्वी को बचाती है, ठीक है। लेकिन वर्तमान में क्या हुआ, मानव निर्मित कुछ रसायन ऐसे हैं जो ओजोन गैस को विघटित कर देते हैं। ओ थ्री गैस जो होती है उसे वापस ओ टू प्लस ओ में बदल देते हैं दोस्तों। एक कण हो जाएगा ऑक्सीजन का और एक जैसे ऑक्सीजन का एक कण और ऑक्सीजन के दो कण ऐसे बन जाते हैं, है ना। तो ये क्या हो गई, ओजोन ख़त्म हो गई ना, मतलब ओ थ्री बनी थी, ओ थ्री को वापस से ओ टू प्लस ओ में विघटित कर देते हैं। मानव कुछ ऐसे रसायनों का प्रयोग करता है और इनका बहुत ज़्यादा प्रयोग हो रहा है, इसलिए ओजोन गैस ख़त्म होती जा रही है, है ना। तो मानव द्वारा निर्मित कुछ रसायन ऐसे हैं जो ओजोन गैस को विघटित कर देते हैं, जिससे क्या होता है, ओजोन क्षरण होता है। और ये रसायन कौन से हैं दोस्तों, क्लोरोफ्लोरोकार्बन सबसे इम्पोर्टेंट ये ही है, C F C S, C F C S जिसे हम क्लोरोफ्लोरोकार्बन कहते हैं। एक तो ये वाला रसायन है और इसके अलावा हेलोजोन्स होते हैं दोस्तों, जैसे क्लोरीन हो गया, ब्रोमीन हो गया और नाइट्रस तथा नाइट्रोजन ऑक्साइड हो गई। ये सारे रसायन ऐसे हैं जो ओजोन को विघटित करने का कार्य करते हैं। तो आपको इन सब का नाम याद रखना है, क्योंकि एग्जाम में बहुतों बार पूछते हैं कि निम्न में से कौन सा रसायन ओजोन को विघटित करने के लिए उत्तरदायी नहीं है, कौन सा उत्तरदायी है, कौन सा सर्वाधिक उत्तरदायी है, ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा है। सर्वप्रथम दोस्तों उन्नीस सौ सत्तासी में जोसेफ फोरमैन ने अंटार्कटिका पर ओजोन क्षरण का पता लगाया था। किसने पता लगाया था? उन्नीस सौ सत्तासी में सबसे पहले। कि भाई ओजोन गैस तो होती है तो सबको पता था, लेकिन ये नहीं पता था कि ओजोन गैस का क्षरण हो रहा है, जिसे हम ओजोन छिद्र कहते हैं। वो क्या होता है, जहाँ पे ओजोन की सांद्रता <clears throat> मतलब घनत्व बहुत कम हो जाता है ना, वहाँ पे पैराबैंगनी किरणें बहुत तेज़ी से आने लगती हैं, तो उसे क्या बोल देते हैं, ओजोन छिद्र बोल देते हैं। तो इसका पता जोसेफ फोरमैन ने लगाया था, अंटार्कटिका पर ओजोन परत के क्षरण का पता लगाया था। अंटार्कटिका महाद्वीप जो है नीचे, उस पर सबसे पहले पता लगाया कि यहाँ पे ओजोन गैस का क्षरण बहुत ज़्यादा हो रहा है, अर्थात ओजोन ओजोन परत में छिद्र हो गया है, इन्होंने इस तरह से इसको समझाया। तो सबसे पहले किसने बताया था, 1987 में जोसेफ फोरमैन ने बताया था। और विश्व स्तर पर ओजोन क्षय को रोकने का सर्वप्रथम प्रयास उन्नीस सौ सत्तासी में ही हुआ, जब उन्होंने बताया तो सबको चिंता हो गई कि ऐसे तो पैराबैंगनी किरणें बहुत ज़्यादा आ जाएंगी। और स्किन कैंसर दोस्तों, अमेरिका में प्रतिवर्ष बहुत सारे लोग स्किन कैंसर से प्रभावित होते हैं, तो स्किन कैंसर का खतरा सर्वाधिक है, मतलब कैंसर होता है और उसमें भी सबसे ज़्यादा स्किन कैंसर होता है ना। तो फिर उन्नीस सौ सत्तासी में इसे रोकने के प्रयास होने लगे और सबसे पहले मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल नाम से एक समझौता हुआ, जिसमें कहा गया कि हम सी एफ सी एस का उपयोग कम से कम करेंगे, मतलब क्लोरोफ्लोरोकार्बन को यूज़ में कम से कम लाएंगे और इस क्लोरोफ्लोरोकार्बन की जगह कुछ ऐसे प्रतिस्थापनों का निर्माण हम करेंगे जिनका क्लोरोफ्लोरोकार्बन की जगह हम यूज़ कर सकें, ठीक है। तो ये था मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। मॉन्ट्रियल दोस्तों कनाडा का एक शहर है, जो उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में कनाडा एक देश है और कनाडा का एक शहर है मॉन्ट्रियल, तो वहाँ पे यह समझौता हुआ था मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल नाम से, ठीक है।
फ्रियोन ग्यारह और बारह के स्थान पर फ्रियोन ग्यारह और बारह भी ऐसी गैसें थी जो कि ओजोन को क्षति पहुंचा रही थी, इसके स्थान पर C F C twenty two की खोज हुई है ना। मतलब इन सब के प्रतिस्थापनों की खोज अब होने लगी है और अब तो दोस्तों बहुत मात्रा में इनके प्रतिस्थापनों की खोज होने लगी है। वर्तमान में हम कैसे कैसे इनका उपयोग करते हैं दोस्तों? वर्तमान में रेफ्रिजरेटर, एयर कंडीशनर, मानव स्प्रे, सुपरसोनिक जेट विमान आदि के द्वारा ओजोन क्षरण में इनसे जो भी गैसें निकलती हैं, रसायन निकलते हैं, इनसे क्या होता है, ओजोन क्षरण में वृद्धि होती है, ठीक है। तो इतनी सी बातें आपको ओजोन के बारे में याद रखनी है कि ओजोन एक नीले रंग की गैस होती है, ऑक्सीजन के तीन अणुओं से मिलकर बनी होती है, सर्वाधिक सांद्रता होती है पंद्रह से पैंतीस किलोमीटर के बीच में, पैराबैंगनी किरणों को अवशोषित करने का काम करती है तथा मानव द्वारा निर्मित कुछ रसायन ऐसे होते हैं जो ओजोन को बहुत ज़्यादा क्षति पहुंचाते हैं। ये हैं कौन से हैं ये? क्लोरोफ्लोरोकार्बन, हेलोजन्स, क्लोरीन, ब्रोमीन और नाइट्रस और नाइट्रोजन ऑक्साइड हो गया। जोसेफ फोरमैन ने 1987 में सबसे पहले अंटार्कटिका पे इसकी खोज की थी कि ओजोन परत में छिद्र हो गया है। रोकने का प्रयास भी उन्नीस सौ सत्तासी में ही सबसे पहला हुआ था मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के नाम से। तो दोस्तों ऐसे भी एग्जाम में पूछ सकते हैं कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल निम्न में से किससे संबंधित है, तो एक दे देंगे ओजोन क्षरण, एक दे देंगे ग्रीन हाउस, एक दे देंगे ग्लोबल वार्मिंग और एक दे देंगे मृदा अपरदन, है ना। तो ऐसे ये जो समझौते हैं, ऐसे बड़े बड़े समझौते तीन चार हुए हैं और उनमें थोड़ा सा कन्फ्यूज़न रहता है, तो याद रखना उन्नीस सौ सत्तासी में जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है वो ओजोन क्षरण को रोकने के लिए किया गया था। फ्रियोन ग्यारह और बारह के स्थान पर C F C twenty two की खोज हुई और हम ओजोन क्षरण को हानि किसके द्वारा पहुंचा रहे हैं? रेफ्रिजरेटरों से, एयर कंडीशनर से, मानव स्प्रे से, सुपरसोनिक जेट विमानों से आदि के द्वारा हम ओजोन परत को क्षति पहुंचा रहे हैं। तो ये था दोस्तों ओजोन से। अगले लेक्चर में हम पढ़ेंगे ग्रीन हाउस प्रभाव और उसके बाद में हमारा जीवमंडल खत्म हो जाएगा। उसके बाद में हम पृथ्वी की आंतरिक और बाह्य शक्तियाँ पढ़ेंगे। तो आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe करें चैनल को। Thank you very much.